Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे, that is immunology. तो ये बहुत ईजी टॉपिक है, अभी बच्चों को थोड़ा सा हार्ड लगता है बट स्टिल हम कोशिश करेंगे अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देंगे कि आपको ईजी से ईजी वे में हम समझा पाएँ पूरा का पूरा immunology. ओके, तो अगर आपको सिलेबस नहीं पता है तो आप सिलेबस पहले जा कर के देख लो। ये थर्ड ईयर में भी आता है बीएससी के एंड bsc1stsemester में अभी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है उसमें भी इसको इंक्लूड कर दिया गया है। ठीक है, तो आप लोगों के सिलेबस में एक बहुत अहम भूमिका ये वाला जो टॉपिक है वो निभाता है, तो आप लोग को पढ़ना भाई इसको पड़ेगा ही। तो बस आज हम स्टार्ट करें immunology, देखते हैं कि, कितनी वीडियोस बनेंगी। I think not more than seven और eight videos, seven and eight videos are enough. ठीक है, उतने में ये immunology ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के पास कि उनकी भी हेल्प हो जाए और मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिल जाएगा। ठीक है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, वीडियो कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइए। Now let's move on the video. So सबसे पहले आज जो हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन चलेगा immunology का। ठीक है, तो immunology सबसे पहले समझ लो कि होता क्या है। immunology एक ऐसी ब्रांच ऑफ science है ना, ठीक है, immunology एक ऐसी ब्रांच ऑफ science है जिसमें हम लोग Immune system के बारे में पढ़ते हैं और इसके वेरी मतलब Immune system में ही हम पढ़ेंगे कि कैसे हमारा Immune system फंक्शन करता है, कैसे वो किसी भी डिसीज़ को रोकता है या अगर डिसीज़ हो जाए तो कैसे उसे प्रिवेंट करता है। इन सब की स्टडी जब हम करते हैं तो हम उसे immunology कहते हैं। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ब्रांच है हमारे मेडिकल और बायोलॉजिकल science का, क्योंकि इसके बिना I don't think so कि मेडिसिन्स का भी कोई उतना महत्व रह जाएगा। जब तक हमारी इम्यूनिटी हमें रिस्पॉन्स नहीं करेगी, हम ठीक से नहीं बता पाएंगे कि एक्चुअल में क्या हमारी बॉडी में गड़बड़ी हुई है या क्या डिसीज़ हमारी बॉडी में हुआ है। ठीक है, तो immunology बहुत अहम भूमिका निभाता है हमारे पूरे मेडिकल एंड science ग्रुप में। ठीक है, study of defence of body against infection, इसको हम लोग immunology कहते हैं। अगर आप सिंपल डिफिनीशन बताना चाहते हो तो आप बस ये बता सकते हो कि immunology is a branch of science in which we study of disease of body against infection. ठीक है, तो ये एक आपका हो गया कि immunology क्या होता है। इम्यूनोलॉजिस्ट एक टर्म आता है, इम्यूनोलॉजिस्ट टर्म क्या होता है कि ऐसे साइंटिस्ट या फिर क्लिनिकल, ठीक है, क्लिनिशियंस जो कि हमारे immunology की स्पेशलाइज्ड, तो जिन्होंने immunology में पूरी महारत हासिल कर ली है, एक्चुअली में हम उन्हें इम्यूनोलॉजिस्ट कहते हैं। जो लोग immunology पढ़ते हैं उन्हें हम इम्यूनोलॉजिस्ट कहते हैं, या फिर जो लोग, जो साइंटिस्ट जो होते हैं वो immunology के हेल्प से या immunology की ऐसी पूरी की पूरी जानकारी उनके पास हो जाती है तो हम उन्हें इम्यूनोलॉजिस्ट कहते हैं कि ही और she is a immunologist. Okay, now immunity की बात हमने ऊपर की, तो एक्चुअली में what is immunity and what is our immune system, तो सब हम इम्यूनिटी समझते हैं। जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा कि अभी भी आप डॉक्टर के पास जाओ और अगर आप पूछो कि हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग है या फिर वीक है, तो आपको आंसर मिलेगा कि अगर आपको जल्दी बुखार हो जाता है तो इम्यूनिटी आपकी थोड़ी सी वीक है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा से ज़्यादा बुखार को भी आप नॉर्मल वे में चिल मार करके ऐसे नॉर्मल रहते हो तो फिर आपकी इम्यूनिटी तगड़ी है, आपको जल्दी कोई भी चीज़ अफेक्ट नहीं कर सकती है। तो इम्यूनिटी का स्ट्रांग होना एंड वीक होना मतलब क्या होता है, एक्चुअल में इम्यूनिटी क्या होती है? तो इम्यूनिटी एक एबिलिटी होती है किसी भी ऑर्गेनिज्म की, ठीक है, किसी भी ऑर्गेनिज्म की वो एबिलिटी होती है जहाँ पर रेजिस्ट इन्फेक्शन बाय पैथोजन और state of pathogen against foreign और ऑर्गेनिज्म और सबस्टेंसेस। बोला ये जा रहा है कि हमारी बॉडी में अगर कोई भी पैथोजन मतलब कि वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, फंजाई हो गया या किसी भी तरीके का कोई भी सबस्टेंस या फिर किसी भी तरीके का फॉरेन पार्टिकल अगर हमारी बॉडी में जाता है तो वो हमारे बॉडी में जा कर के इन्फेक्शन फैलाता है। और जब उस इन्फेक्शन फैलाने को, जैसे होता है ना कि विलन आता है तो भाई हीरो तो आएगा ही ना फिल्म में, ऐसा थोड़ी है कि विलन ही पूरी पिक्चर बना लेगा। तो पैथोजन इज़ लाइक विलन, ठीक है, और हमारी जो इम्यूनिटी होती है वो एक्चुअली में हीरो होती है जो हमें उस विलन से बचा रही होती है, ठीक है। तो इम्यूनिटी ऑब्वियसली बात है क्या है, इम्यूनिटी एक एबिलिटी है, वो हमारे अंदर की एक क्षमता है कि हम किस तरीके से किसी भी पैथोजन या फिर किसी भी इन्फेक्शन से हम अपने आप को बचा सकते हैं, ठीक है। तो immunity is all about that. Immune system क्या होता है, तो जैसा कि हमने बोला इम्यूनिटी, तो इम्यूनिटी को भाई हीरो है, ठीक है, हीरो हम समझ गए, इम्यूनिटी हमारे बॉडी का हीरो है, समझ में आ गया। बट हीरो की जो पर्सनैलिटी होती है या हीरो का जो भी आप रोल देखते हो उसके पीछे कई लोगों का हाथ होता है, उसको बहुत लोगों ने मिल करके एक हीरो को बनाया होता है, ठीक है। तो immune system is all about that कि Immune system क्या होता है, array of cells, tissue and organs which carry these activities is known as immune system. The immune system is a complex system. Immune system एक बहुत ही जटिल सिस्टम है। Structures and processes that have evolved to protect us from this, uh, disease. तो Immune system एक बहुत ही जटिल, uh, सिस्टम है जो कि हमारी बॉडी में, uh, मतलब, हाँ, शुरुआत से पाया जाता है, मतलब फ्रॉम बर्थ भी हो सकता है और बाद में भी हमारे अंदर ये चीज़ें आ सकती हैं बिकॉज ऑफ द एडाप्टेशन, इन सब की वजह से, और फ्रॉम बॉर्न भी हम इसे कैरी करते हैं। तो Immune system एक भगवान का दिया हुआ, दिया हुआ गिफ्ट भी है और बाद में चल के भी हमारे पास आ जाता है थ्रू हम डिफरेंट तरीकों से हम इम्यूनिटी अपने अंदर लेने की कोशिश करते हैं। आगे मैं आपको पढ़ाऊंगी इन्नेट एंड एडेप्टिव इम्यूनिटी, तो आपको वहाँ पर पता चलेगा कि मैं ये किस चीज़ के बारे में बोल रही हूँ। Molecular and cellular component make up this immunity, uh, immune system. तो बात यही है कि जितने सेल्स, जितने टिश्यू एंड जितने ऑर्गन्स मिल करके हमारा इम्यूनिटी बनाते हैं उसी को हम Immune system कहते हैं। अब जैसे कि एक जगह किसी भी फैक्ट्री से किसी चीज़ का प्रोडक्शन हो रहा है, मान लीजिए कि हम पार्ले जी बिस्किट बोलते हैं, ठीक है, पार्ले जी बिस्किट हमारा एक इम्यूनिटी हुआ, लेकिन जहाँ पार्ले जी पूरा बन रहा है वहाँ पे जितने आ, काम कर रहे हैं लोग, जितनी सामग्री है, उन सभी को मिला करके आप क्या कहते हो कि ये एक पूरा सिस्टम है जहाँ पर वर्क हो रहा है क्या बनाने के लिए, पार्ले जी बनाने के लिए।
वैसे ही इम्यूनिटी सिस्टम के अंदर बहुत सारे सेल्स होते हैं, बहुत सारे टिश्यूज़ होती हैं, बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं जो एट द एंड हमें क्या देते हैं, इम्यूनिटी देते हैं। ठीक है, तो this is all about the immune system. And now अब हम लोग पढ़ेंगे कि इम्यून रिस्पॉन्स क्या होता है। जैसे कि इम्यून रिस्पॉन्स, सबसे पहले आप थोड़ा डेफिनेशन पढ़ लो। Immune response is a complex process divide into two categories. Okay, यहाँ पर बहुत अच्छा फिगर था, मैंने स्किप कर दिया। देखिए ये हमारी बॉडी है, ठीक है, दिस इज आवर बॉडी। यहाँ पर आ रहे हैं pathogen and this pathogen can, okay let me clear you one thing कि ये पैथोजन कोई भी हो सकता है। इट कैन बी वायरस, ठीक है, it can be bacteria, okay, it can be, uh, fungi, okay, it can be nematode, so it can be more than what you think. जितना आप सोचोगे नहीं उससे ज़्यादा पैथोजेंस हमारे पूरे डाइवर्सिटी में एग्जिस्ट करती है। तो ये हो गए हमारे पैथोजन एंड ये हो गई हमारी बॉडी। बीच में एक अस्त्र आपने देखा होगा हमेशा युद्ध के टाइम पे आपने देखा होगा हमेशा से कि जब भी तलवार या कुछ भी आना रहता है तो ऐसे जो सिपाही होता है वो अपने सामने ऐसा अस्त्र एक लेकर के खड़ा हो जाता है। तो एक्चुअली में ये जो अस्त्र का यहाँ पर हमारी बॉडी में काम कौन कर रहा है, ये रहा हमारा अस्त्र जो कि है इम्यूनिटी, इम्यून सिस्टम। ये हमारी बॉडी में इम्यून सिस्टम है जो कि हमें किससे, किसके अगेंस्ट फाइट कर रहा है, ये फाइट कर रहा है इन पैथोजेंस के अगेंस्ट, और किसे प्रोटेक्ट कर रहा है, हमारी बॉडी को। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा फिगर था, हमने ना जाने क्यों इसको स्किप कर दिया। नाउ हम पढ़ते हैं कि इम्यून रिस्पॉन्स क्या होता है। तो back to the topic, immune response बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है, मतलब ये भी बहुत जटिल प्रोसेस होती है जिसको दो तरीके से बांटा गया है। हमने आपको बताया था इन्नेट एंड एडेप्टिव। तो थोड़ा सा आज बस इंट्रोडक्शन इन्नेट एंड एडेप्टिव का पढ़ेंगे, फिर हम आगे चल के इसको अच्छे से क्लियर करते चलेंगे। तो इन्नेट क्या होता है? इन्नेट ऐसी इम्यूनिटी होती है जो हमें बर्थ से मिलती है। ठीक है, इस इम्यूनिटी को पाने के लिए आपको किसी भी एडाप्टेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी भी तरीके को अपने आप को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये आपको फ्रॉम बॉर्न, ठीक है, इन बॉर्न इसको इम्यूनिटी बोलते हैं, क्योंकि ये जैसे ही आप पैदा होते हो आपकी माँ से आपके में ये आया होता है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया इन्नेट क्या होता है। इनिशियल, इसको याद कैसे करना है, इन्नेट, इन्नेट का आई एन एंड इनिशियल का आई एन, आप ये ले लेना। इनिशियल मतलब भी शुरुआत होता है, इन्नेट मतलब ऐसे आप कोरिलेट कर लेना। तो जो शुरुआती दौर से हमारे पास है वो इन्नेट इम्यूनिटी है। ये जो होता है ये एंशिएंट फॉर्म ऑफ डिफेंस है, क्योंकि ये हमारे पास शुरुआत से होता है। मान लीजिए कि हम पैदा हुए 2000 में, ठीक है, मान लीजिए हम 2000 में पैदा हुए, ठीक। अब ये जो इन्नेट इम्यूनिटी है ये हमारे पास 2000 में आ जाएगी ना, क्योंकि हम उसी टाइम पैदा हो गए, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए 2005 या 2006 में हमें कोई ऐसी बीमारी हुई जिसके लिए, जैसे आपने सुना होगा स्मॉल पॉक्स, ठीक है, तो स्मॉल पॉक्स जब किसी को होता है तो वहाँ पर ना बस इम्यून सिस्टम को हमारे एक बार उसका पता चाहिए होता है। एक बार बस इम्यून सिस्टम को ये पता चल गया कि ये स्मॉल पॉक्स है, तो अगली बार से किसी इंसान को स्मॉल पॉक्स हो नहीं सकता है, बस एक ही बार पूरी लाइफ टाइम में होता है। तो मान लीजिए हमें 2005 या टू में ऐसा कुछ हुआ, तो आप ये देखोगे कि 2005 या 2006 में हमें कौन सी इम्यूनिटी मिलेगी, हमें मिलेगी एडेप्टिव इम्यूनिटी। ठीक है, कौन सी इम्यूनिटी, एडेप्टिव इम्यूनिटी। तो वो कौन भाई, 2005 एंड 2006 के अकॉर्डिंग 2000 तो एंशिएंट ही हुआ ना, इसीलिए हम इन्नेट इम्यूनिटी को बोलते हैं एंशिएंट फॉर्म ऑफ डिफेंस, और ये होता है आपका एडेप्टिव, अ, रिसेंट इवोल्यूशनरी फेनोमेना। ये आप याद रखो कि ये लेटर, ये बाद में आता है आपकी बॉडी में, ये आपके इनबॉर्न से होता है। अब देखिए जो हमारे वर्टिब्रेट्स होते हैं वो इन्नेट और एडेप्टिव इन दोनों ही इम्यूनिटी से, वर्टिब्रेट्स को इन्नेट और एडेप्टिव इन दोनों इम्यूनिटी का आशीर्वाद मिला होता है। ठीक है, तो ये दोनों ही इम्यूनिटी हमारे वर्टिब्रेट्स में पाई जाती हैं। तो this is all about the today's video and I hope कि ये बेसिक टर्म्स आज आपको क्लियर हो गए होंगे। धीरे धीरे करके हम ना थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, ऐसे एकदम से नहीं मैं आपको सब कुछ पढ़ा दूंगी। ठीक है, सात आठ क्लासेज इसकी चलेगी, उससे ज़्यादा नहीं, और बहुत छोटा टॉपिक है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको समझने के लिए। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care, be happy, bye bye.